नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका वीके यूट्यूब चैनल में। तो किसान भाइयों, आप चैनल पर नए हैं, प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि खेती से जुड़ी सारी जानकारी हम दे सकें। तो आज हम बोन, धनिया बोने का नया तरीका बताने जा रहे हैं। यदि अगर आप धनिया की खेती करते हैं तो प्लीज़ एक बार इस वीडियो को देखकर इस तरह से खेती कीजिए। खेत की जुताई कराने के बाद इस तरह की डुड़ही हल्के हाथों से आधी डुड़ही बनाना है आपको। जिस तरह से हम बना रहे हैं आप देख लीजिए, इसमें अभी आधी ही डुड़ही बनी हुई है। ये हल्की माटी निकाली जा रही है। अभी आपको धनिया का बीज इसमें नहीं छींटना है। धनिया का बीज छींटेंगे तो हम आपको वीडियो दिखाएंगे। पहले आप खेत की जुताई करवाने के बाद, आप तो जानते हैं कि धनिया में कोई दवा नहीं लगती और कोई अगर खेत ठीक ठाक है तो कोई खाद का भी प्रयोग ना करें। अगर आलू खोदने के तुरंत बाद बोना है या फिर एक दो महीने के बाद बोना है, फिर भी इसमें खाद का सेवन ना करें। तो आप देख लीजिए, इतनी हल्की माटी निकालने के बाद फिर अब इसमें अगला प्रोसेस रहेगा धनिया का बीज छींटना। जब इसको आप हल्की माटी निकाल के डोही बना लेंगे तब इसमें हम धनिया का बीज छींटेंगे। इसीलिए हम कहते हैं किसान भाई, ये पूरे वीडियो के अंत तक बने रहिए और आपकी जो जानकारी देंगे बिल्कुल सही और सटीक देंगे, इसमें झूठा वीडियो नहीं बन, बनाते हैं। तो इसीलिए हम कह रहे हैं किसान भाइयों की वीडियो के अंत तक बने रहिए। अभी इसमें हल्की माटी निकाली जा रही है। आप यदि धनिया की खेती किसी भी मौसम में करते हैं, चाहे बरसात हो, चाहे ठंडी हो, चाहे गर्मी हो, तो ये अब धनिया इस तरह से जिस तरह छींट रहे हैं, डोढ़ी बनने के बाद पैकेट आपको हाथ में पकड़ के इस तरह से धनिया के बीज को हल्के हाथों से छींटना है। ध्यान दें कि बीज जो है इसी तरह का गिरे, देख लीजिए।
उसके बाद जब बीज की सिंचाई कर दें तो फिर इस तरह से माटी निकाल के फिर वही डूढ़ी जो बनी हुई है उसी नाली में फिर भाई मेहनत तो किसान भाइयों डबल पड़ती है, लेकिन खेती एक नंबर की लाजवाब होती है। एक बार अगर धनिया को आप बो लेंगे तो बार बार बोएँगे। मान लीजिए ठंडी में तो धनिया की बाज़ार भी सस्ती रहती है, लेकिन जब ये धनिया तैयार आप कर सकते हैं इस तरह बोने से, अप्रैल और मई जून के महीने में जब गर्मी में धनिया के पेड़ उगते नहीं हैं, धनिया के पेड़ किसी न किसी तरह से उग भी जाते हैं तो पूरे ऐसे सूख जाते हैं, आपको पता नहीं चलेगा। तैयार होने से पहले ही धनिया सूख जाती है। आप देखते होंगे अक्सर कि धनिया की खेती तो अच्छी हो गई, जामनेशन अच्छा हो गया, उसी अब बराबर सिंचाई भी करते गए, लेकिन अंत में जब धनिया तैयार होने वाली हो जाती है तब उसमें के पेड़ सूख के गायब हो जाते हैं। आपको पता भी नहीं चलेगा कि हमारी धनिया कहाँ गई। आप कहते हैं कोई कीड़े लग गए, कि कोई कीड़ा काट के गिरा दिया, सब सूख जाएगी धनिया, पूरी की पूरी तैयार धनिया सूख जाती है। लेकिन किसान भाइयों, अगर यदि आप इस तरह का वीडियो देख के खेती कीजिए, एक भी गारंटी के साथ धनिया के पेड़ एक भी ख़राब नहीं होंगे और एक नंबर की धनिया का जामनेशन रहेगा, चाहे जितनी गर्मी हो, चाहे जितनी गर्मी हो, इस तरह से अगर धनिया बो दीजिए, एक नंबर का जामनेशन रहेगा। अगर नहीं रहेगा तो कमेंट में बताइए, हमारा नंबर ले लीजिए। ये देखिए, उसके बाद जैसे बो दिए धनिया, हाथ से हल्के इस तरह से आपको बराबर कर देना है। जिस तरह से हम बराबर कर रहे हैं इस तरह बराबर कर देना है। फिर इसकी सिंचाई कर देना है आपको। यदि आप तुरंत भी कर सकते हैं, यदि आप खेत में नमी है तो एक दिन बाद भी कर सकते हैं। ध्यान रहे किसान भाइयों।